दोस्तों GST की तीन इम्पोर्टेंट न्यूज़ आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। GST के अंदर आए दिन कुछ ना कुछ नए चेंजेस हो रहे हैं, चाहे वो GST पोर्टल से रिलेटेड हों या अदर इम्पोर्टेंट प्रोविजंस के अंदर चेंजेस हो रहे हैं। तो इन सभी चेंजेस के साथ आपका अपडेटेड रहना भी बेहद ज़रूरी है। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप अपडेटेड रह सकें। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम जानेंगे। GST पोर्टल पर चेंज हुआ है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलीफ आपको मिल सकता है सुप्रीम कोर्ट से, और third GST return date extension से रिलेटेड जो अपडेट है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो पहले GST पोर्टल पर सर्च टैक्स पेयर के ऑप्शन में कुछ फीचर्स जो है वो डाले गए हैं। मैंने GST पोर्टल पर लॉगिन कर लिया है और सब सप्लायर का जो जीएसटीएन नंबर है उसे एंटर करके मैं सर्च कर रही हूँ। दोस्तों सर्च टैक्स पेयर के ऑप्शन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अगर आप किसी के साथ बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं या अपना आप कोई किसी सप्लायर को सर्च करना चाहते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट ये ऑप्शन है। अगर आप किसी के साथ बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसका जीएसटीएन नंबर डालकर आप उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ से जान सकते हैं। आप सर्च कर सकते हैं कि वो सप्लायर कैसा है, GST के अंदर कंप्लायंट है या नहीं है, अदर चीज़ें जो उस पर एप्लीकेबल है वो आप जान सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा फीचर्स अब इसमें आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो है आपको profile and place of business के जो दो फीचर्स डाल दिए गए हैं, जिसमें प्लेस ऑफ बिजनेस के अंदर अभी तक आप type nature of business activities being carried out at place of business, ये देखिए नेचर ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़ आपको दिखाई दे रही हैं, एड्रेस और उसी के साथ कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी अब यहाँ पे डाल दी गई, यानी कि उसका mobile number and principal sorry mail ID principal signatories की अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो ये नया जो फीचर्स है ये डाल दिए गए हैं सर्च टैक्स पेयर के अंदर। मैं सर्च कर रही हूँ लॉगिन करने के बाद। अगर आप लॉगिन करने से पहले सर्च करेंगे तो शायद ये डिटेल्स आपको दिखाई नहीं देंगी। तो ये इंपॉर्टेंट GST पोर्टल पर चेंज किया गया है। GST पोर्टल में तो आए दिन नए चेंजेस आ ही रहे हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उसके बाद इन्वर्टेड ड्यूटी का जो रिफंड है इनपुट सर्विसेज के केस में, उस पर पहले हाई कोर्ट की जजमेंट्स आ चुकी है, मद्रास हाई कोर्ट की आ चुकी है, गुजरात हाई कोर्ट की आ चुकी है। मद्रास हाई कोर्ट ने तो कहा था कि रिफंड है जो इनपुट सर्विसेज का not available under inverted duty structure. इनकी जजमेंट्स अगर आपको चाहिए तो उसकी कॉपी मैं आपको दे दूँगी, आ चुकी है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से इम्पोर्टेंट रिलीफ इसके अंदर मिल सकता है, सुप्रीम कोर्ट से इसके अंदर राहत मिल सकती है, जो कि ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग है 28 अप्रैल को और 28 अप्रैल को ये उम्मीद लगाई जा रही है कि आपको इसके अंदर एक काफ़ी बड़ा रिलीफ मिल सकता है इस रिफंड से रिलेटेड। तो let's see कि सुप्रीम कोर्ट से आपको इसमें क्या रिलीफ मिलेगा। जो भी अपडेट आएगा वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
तो सुप्रीम कोर्ट से इसका जो है एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है। अब हम बात कर लेते हैं GST रिटर्न डेट एक्सटेंशन की। दोस्तों, आप सभी को पता है काफ़ी सारी सिटीज़ में लॉकडाउन लगा दिया गया है। कोविड का जो कहर है वो दोबारा किस तरह से हो गया है, कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो कितने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, सिटीज़ के अंदर लॉकडाउन लगा दिया गया है और इसके बाद जो मुश्किलें आ रही हैं वो आ रही हैं GST कंप्लेंसेस को करने में। इससे रिलेटेड GST काउंसिल को एक लेटर भेजा गया है federation of trade association Pune के द्वारा, और उन्होंने इसके अंदर जो सारी सिचुएशन है उसको दिखाया है। अभी GST R one की डेट गई है, GST R one जो मंथली फाइलर्स है ग्यारह तारीख उनकी डेट थी। काफ़ी सारे जो टैक्स पेयर है वो फाइल नहीं कर पाए। अगर आप GST R one file नहीं करेंगे तो आगे आईटीसी आप नहीं ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो ऐसे केस में सामने वाले के लिए भी कितनी बड़ी परेशानी क्रिएट हो जाएगी कि वो आईटीसी क्लेम नहीं कर पाएगा तो उसे कैश में टैक्स की पेमेंट करनी पड़ेगी। तो इन सभी परेशानियों को देखते हुए GST काउंसिल को ये लेटर लिखा गया है। काफ़ी सारी रिक्वेस्ट जा रही हैं डेट एक्सटेंशन के लिए लेटर लिखा गया है जिसमें बताया गया है कि majority of member traded in non essential good, क्योंकि असेंशियल गुड्स की तो शायद शॉप्स जो है ओपन है, लेकिन नॉन असेंशियल गुड्स की जो शॉप्स हैं वो बंद है। And their shops and offices were shut because of the civic body and state government के ऑर्डर आ चुके हैं। Majority of trader did not have IT related infrastructure of cloud computing from there could they asset their company data and file the GST return. तो IT infrastructure majority के पास अभी वहाँ पे वर्क फ्रॉम होम के केस में अवेलेबल नहीं है, जहाँ पे या कंपनीज जिनकी शॉप्स बंद हो गई हैं उनके पास अवेलेबल नहीं है जहाँ से वो अपनी कंपनी का डाटा निकाल सके और अपनी रिटर्न फाइल कर सके। जो मोस्टली ट्रेडर्स हैं they have to send their data to the chartered accountants, क्योंकि मोस्टली जो ट्रेडर्स हैं उनको अपनी जो भी डाटा होता है वो चार्टेड अकाउंटेंट्स को देना होता है या GST कंसल्टेंट्स को भेजना होता है जो उनकी रिटर्न प्रिपेयर करते हैं और उनकी रिटर्न फाइल करते हैं। So that traders won't be able to file their return in time, which is why request की गई है कि जो GST रिटर्न की डेट्स हैं उनको एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि इस मंथ जो GST के कंप्लेंसेस है वो करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें आ रही हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप टाइमली फ़ाइल नहीं करेंगे, मान लीजिए टाइमली फ़ाइल नहीं होंगी आपकी GST return, GST, GST R one की भी अगर हम बात करें तो काफ़ी सारे जो है रिटर्न फाइल नहीं हो पाई है लॉकडाउन की वजह से, तो इस केसेस में आगे आईटीसी आपका नहीं जाएगा, उसमें भी आगे आपका जो परेशानियां आ सकती हैं। तो इन सभी चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है और वहाँ पे GST रिटर्न की जो डेट्स हैं उनको एक्सटेंड करने की मांग यहाँ पे की गई है, which is जेन्युइन सारी जो सिचुएशन है वो भली भांति सब समझ सकते हैं कि कितनी परेशानियां हो रही है। तो दोस्तों, इन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा आपको सपोर्ट दिखाना होता है। जब इस तरह की परेशानियां लेकर के कोई रिक्वेस्ट आती है तो उस पर आपका सपोर्ट बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि बिना सपोर्ट के जो है कुछ नहीं होता है, ये गवर्नमेंट नहीं सुनती है, तो सपोर्ट आपको दिखाना होता है। तो ये इम्पोर्टेंट अपडेट है, आज की तीन न्यूज़ हैं GST से रिलेटेड जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। Thank you for watching.